नमस्कार, Amar Ujala डॉट कॉम आप देख रहे हैं और आपके साथ मैं हूं अल्पना। इस वक्त की पांच बड़ी खबरों पर जल्दी से नजर डाल लेते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे दिल्ली दंगा मामला, जिसको लेकर जांच अभी जारी है पुलिस की, और दिल्ली पुलिस ये दावा कर रही है कि हिंसा और प्रदर्शनों में ISI और ख़ासतौर से Khalistan की भूमिका अहम है। ये दावा किया जा रहा है पुलिस की तरफ से। तो जो प्रदर्शन हुए थे सीएए और एनआरसी के विरोध में, तो उन प्रदर्शनों में पाकिस्तान समर्थित लोग मौजूद थे। पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI के ही इशारे पर वहां पर जो प्रदर्शन थे उनको बढ़ावा देने की कोशिशें हुई हैं। यहां तक कि पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी ISI के कहने पर Khalistan समर्थक सीएए और एनआरसी के विरोध में धरना स्थलों पर भी गए। तो ये पूरी जानकारी आप Amar Ujala डॉट कॉम पर जाकर ले सकते हैं और इसके साथ ही साथ ये जान सकते हैं कि दिल्ली दंगों की जो जांच चल रही है वो किस स्तर की इस समय हो रही है और क्या इस समय स्टेटस है जांच का, क्योंकि पुलिस की तरफ से जो दावा किया गया है वो भी काफ़ी गंभीर एक तरीके से दावा है कि ISI और Khalistan का जिस तरीके से रोल कहा जा रहा है, महत्वपूर्ण भूमिका कही जा रही है, एक तरीके से ये कहा जा सकता है कि ISI और Khalistan की साजिश के तहत ही दिल्ली दंगों को अंजाम दिया गया है। तो फिलहाल ये जानकारी आप पूरी वेबसाइट पर जाकर ले सकते हैं। और अब हम आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे हम ड्रग्स केस की, जिसको लेकर narcotics control bureau की जांच जो है वो जारी है। आज क्योंकि फिल्मी सितारे इस समय आरोपों के घेरे में हैं, तो deepika padukone, sara ali khan और श्रद्धा से आज पूछताछ की बात कही जा रही है। एनसीबी करेगी और सवालों की एक तरीके से लिस्ट बना ली गई है और ये भी कहा जा रहा है कि सवालों की बौछार एक तरीके से होगी इन सितारों पर और ये जानने की कोशिशें की जाएंगी कि आखिर किन आ, लोगों के ये संपर्क में थे, आ, इनको ड्रग्स, अगर आरोप ऐसे हैं तो ये ड्रग्स जो थी वो कहाँ से मुहैया इनको होती थी, कौन थे वो लोग और हैं वो कौन लोग, क्या ये नेक्सस है और कौन से आ, वो शख्स हैं जिनके थ्रू ड्रग्स की सप्लाई हुआ करती थी। तो सुशांत सिंह राजपूत की मौत का ये मामला है, लेकिन जिन एंगल्स पर इस समय जांच हो रही है उसको लेकर फिल्मी सितारे इस समय आरोपों के घेरे में हैं। एनसीबी की पूछताछ में रोजाना ही नए नए खुलासे हो रहे हैं और rakul preet singh से, जो कि एक्ट्रेस हैं बॉलीवुड की, उनसे भी कल पूछताछ हुई थी और deepika padukone की मैनेजर हैं karishma prakash, उनसे शुक्रवार को इन दोनों से ही पूछताछ हुई narcotics control bureau की। और आज अब जो कहा जा रहा है वो ये कि deepika padukone, sara ali khan और श्रद्धा से भी बातचीत हो सकती है, पूछताछ की जा सकती है, क्योंकि एक व्हाट्सएप चैट सामने आई है और उसमें खास तौर से deepika padukone का जिक्र किया गया है। ये कहा गया है कि deepika padukone जो है वो एडमिन थी उस ग्रुप की जिस पर ड्रग्स को लेकर आए दिन पूछताछ होती रहती थी, बातचीत होती रहती थी, चैटिंग होती रहती थी।
तो फिलहाल ये पूरी खबर है, आप इस पर ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं Amar Ujala डॉट कॉम की वेबसाइट पर। ख़ासतौर से एंटरटेनमेंट सेक्शन में आप जाइए तो आपको लगातार सिलसिलेवार इस तरीके की खबरें ज़रूर मिलेंगी, क्योंकि लगातार जो एंगल्स हैं उन एंगल्स पर Amar Ujala डॉट कॉम विश्लेषण के तहत ही काम कर रहा है और जो खबरें आ रही हैं वो छन छन कर ही आ रही हैं। तो आप इस बाबत तमाम जानकारी Amar Ujala डॉट कॉम की वेबसाइट पर जाकर ले सकते हैं। आगे हम बढ़ेंगे, बात करेंगे करण जौहर की। करण जौहर क्योंकि सफाई दे रहे हैं, उन पर भी इस तरीके के आरोप लग रहे हैं और ये कहा जा रहा है कि ड्रग्स के लेन देन में इनका भी काफ़ी इनकी संलग्नता रही है। तो सफाई दी है करण जौहर ने, ये कहा है कि जो पार्टी में ड्रग्स लिए जाने की बात कही जा रही है, अफवाहें उड़ाई जा रही हैं, वो निराधार हैं, वो झूठी हैं, कोरी बकवास है। और उन्होंने ये कहा है कि ये मेरे खिलाफ एक साजिश है, न केवल मेरे खिलाफ साजिश है बल्कि धर्मा प्रोडक्शन के खिलाफ एक साजिश है। तो क्या सफाई दी है करण जौहर ने, इस बाबत पूरा एक लेटर है करण जौहर का, वो आप पढ़ सकते हैं Amar Ujala डॉट कॉम की वेबसाइट पर जाकर। आगे हम बढ़ेंगे, बात करेंगे आईपीएल की। तो आईपीएल का जो ये टूर्नामेंट है ये काफ़ी रोमांचक हो रहा है और जो आज मैच है उसके बारे में हम आपको जानकारी दे देते हैं। तो कोलकाता नाइट राइडर्स और सनराइजर्स हैदराबाद, इनके बीच मुकाबला है। तेरहवां सीजन है, आठवां मुकाबला है और अब तक काफ़ी रोमांचक मैच आप देख भी चुके हैं। और अबू धाबी के शेख जायद स्टेडियम में आज का ये मैच होगा केकेआर और सनराइजर्स के बीच में, और मुकाबला शाम साढ़े सात बजे से शुरू होगा। और ये सबसे महत्वपूर्ण बात है कि ये दोनों टीमें वही टीमें हैं जो अपने पहले पहले मैच हार चुकी हैं। तो इस बाबत आप जानकारी ले सकते हैं। आईपीएल से जुड़ी तमाम खबरें, तमाम अपडेट्स आपको Amar Ujala डॉट कॉम की वेबसाइट पर ज़रूर मिलेंगी। तो हम आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे एक हादसे की। यूक्रेन में एक बड़ा हादसा हुआ है, विमान हादसा, और 22 लोगों की मौत हो गई है। और खबरें जो मिल रही हैं वो 6 लोगों की और मिल रही हैं जो कि लापता बताए गए हैं। यूक्रेन में एक बड़ा विमान हादसा हुआ है, 28 लोगों को लेकर जा रहा यूक्रेन वायुसेना का ये विमान था जो शुक्रवार शाम को हादसे का शिकार हो गया। और ये हादसा इतना ज़बरदस्त रहा कि 22 लोगों की मौत हुई है हादसे में, बाकी जो लोग हैं वो लापता बताए जा रहे हैं। इसके अलावा जो खबर हम आपको दे दें वो ये है कि यूएन में भारत ने इमरान खान को एक तरीके से खरी खरी सुनाई है और आतंकवाद पर पाकिस्तान को एक बार फिर से बेनकाब किया है। शुक्रवार को पाकिस्तानी जो प्रधानमंत्री हैं वो बोले थे इमरान खान, संयुक्त राष्ट्र महासभा में उनका संबोधन था और उसके बाद भारत की तरफ से भी जवाब दिया गया। प्रथम सचिव मिजितो विनितो ने देश का पक्ष रखते हुए पाकिस्तान को आतंकवाद के मुद्दे पर खरी खरी सुनाई है। और ये एक लाइन में आपको बता दूं, जहां इमरान खान ने ये कहा था कि भारत पर कई तरीके के आरोप लगाए थे, तो उस पर भारत की तरफ से ये कहा गया कि इस हॉल में मौजूद लोगों ने ऐसे इंसान को सुना है जिसके पास खुद दिखाने के लिए कुछ नहीं था, ना बताने के लिए कोई उपलब्धि, ना दुनिया को देने के लिए कोई सुझाव। बजाय इसके सभा के माध्यम से झूठ और गलत जानकारी को फैलाया गया। तो एक और दिलचस्प बात यह है क्योंकि आज प्रधानमंत्री मोदी का संबोधन है, तो ऐसे में प्रधानमंत्री मोदी के संबोधन पर भी नज़र रहेगी, क्योंकि वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से ये संबोधन हो रहा है। तो जिस तरीके से 25 सितंबर को पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने अपने देश का पक्ष रखा, वहां उनका संबोधन हुआ, तो ऐसे में प्रधानमंत्री मोदी का अब शनिवार शाम साढ़े छः बजे के आसपास कहा जा रहा है, तो संयुक्त राष्ट्र महासभा के पिचहत्तरवें सेशन की को वो संबोधन संबोधित करेंगे आम सभा को। और पीएम मोदी के संबोधन में कहा जा रहा है कि आतंकवाद का तो मुद्दा है ही, लेकिन पीएम का जो फोकस रहेगा कोरोना वायरस महामारी पर भी रहेगा और इसके अलावा कई और ऐसे मुद्दे हैं जिस पर प्रधानमंत्री मोदी अपनी बात, अपने जज्बात रख सकते हैं देश और दुनिया के पटल पर। तो फिलहाल ये तमाम बड़ी खबरें हैं जिस पर Amar Ujala डॉट कॉम की नज़र बनी हुई है और इन खबरों को आप तफसील से जानिए और ये समझिए कि देश दुनिया में क्या कुछ खास हो रहा है। तमाम सेक्शन में इस समय खबरें अपडेट हो रही हैं और इन खबरों को आप जानने के लिए लगातार जुड़े रहें Amar Ujala डॉट कॉम के साथ।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएँ खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।